नमस्कार, बहुत स्वागत आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। बीते दिन ये खबर सामने आई थी कि BBC पर आईटी का सर्वे किया जा रहा है। आईटी विभाग जो है, आयकर विभाग सर्वे कर रही है। लेकिन आपको बता दें कि एक तरफ जहां पर यह बात सामने आ रही है कि सर्वे जो है वो लोकतंत्र के हित में है, मतलब जो सर्वे किया जा रहा है उसमें कुछ भी गलत नहीं है। यहां तक कि आपको बता दें कि यह भी बात सामने आ रही है कि अगर हम सहयोग की बात करें तो यह भी खुलकर सामने आ रही है कि सहयोग भी किया जा रहा है। लेकिन आपको बता दें कि देश में बैठे विपक्षी पार्टियां इस सर्वे को दूसरा रोल देने की कोशिश कर रही हैं। रोल क्या हो रहा है? आपातकाल घोषित हो गया है, भारतीय जनता पार्टी दादागिरी कर रही है, प्रधानमंत्री Narendra Modi तानाशाह हैं। आपको एक एक करके हम बताते हैं कि किस तरीके से विपक्षियों ने एक मौके की तलाश में BBC पर जो सर्वे किया जा रहा है, दिल्ली और मुंबई स्थित कार्यालयों पर कहा यह भी जा रहा है कि किसी भी स्टाफ को अंदर आने की अनुमति नहीं दी गई है। कार्यालयों पर जिस तरीके से अभी जांच पड़ताल चल रही है, वित्तीय विभाग को खंगाला जा रहा है कि आखिर किस तरीके से वित्तीय विभाग में जो ट्रांसफर हुए हैं वो कितने सच्चे हैं, कितने गलत हैं। इसके साथ ही आपको बता दें कि एक खाका तैयार किया जा रहा है, विवरण लिया जा रहा है। लेकिन अब देश में बैठे विपक्षी पार्टियों को आखिर किस बात की हड़बड़ी हो रही है कि आखिर BBC पर वो सर्वे नहीं कराना चाहते। आपको बता दें कि अब इस पूरे मामले में Farooq Abdullah जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री कूद पड़े, कह रहे हैं ये बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है, मीडिया को दबाया जा रहा है। और उन्होंने BBC documentary को इससे पूरी तरीके से जोड़ के कहा कि Modi पर यह डॉक्यूमेंट्री है, इसलिए इसका विरोध किया जा रहा है भाजपा की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से।
मैं समझता हूँ ये अफसोस की बात है, क्योंकि ये एक वो मीडिया है जिसने कि सारी दुनिया को कवर करता है और करीबन करीबन सच्ची खबरें हर जगह देता है, जो कई मुल्कों को अच्छा नहीं लगता है। और जो इन पे आज ये हुआ है, ये हमारे, हमको लगता है कि देखिए, पहले ही जमहूरियत पे यहाँ ख़तरा है। आप देखते हैं कि मीडिया कितना ही सप्रेस्ड है और उसकी एक कड़ी ये भी है। और मुझे लगता है कि ये होना नहीं चाहिए था इस वक्त, क्योंकि ये BBC की जो दो डॉक्यूमेंट्रीज आई थी उसका लोग यही समझेंगे कि उसी का असर है। क्योंकि अगर नॉर्मली ये पहले कर देते जब डॉक्यूमेंट्री नहीं थी तो हम मानते कि भाई इनकी कोई गलती है, इसकी वजह से किया। मगर आज मैं समझता हूँ हर एक इंसान यही सोचता होगा क्योंकि वो डॉक्यूमेंट्री आई थी तो उसके लिए अब इनको तंग करने की कोशिश की जा रही है।
आपको बता दें कि यहां पर मुद्दे को भुनाने की भी कोशिश की जा रही है कि ये जो सर्वे चलाया जा रहा है ये पूरा गलत है। आपको बता दें एडिटोरियल डिपार्टमेंट को इससे किसी भी तरीके से परेशानी नहीं होगी, यानी कि मीडिया स्वतंत्र है, मीडिया को ये पूरी तरीके से मान्यता प्राप्त होती है कि वो निष्पक्ष तरीके से खबरों को चला सकता है। लेकिन उस बात को भी जोड़ा जा रहा है कि मीडिया खतरे में है। आपको बता दें, मीडिया खतरे में नहीं है, एक सर्वे किया जा रहा है, वित्तीय विभाग का सर्वे किया जा रहा है और यही बात सामने आ रही है कि किसी भी तरीके से दिक्कत नहीं है। आपको बता दें कि लगातार अब विपक्षी पार्टियां कूद पड़ी है BBC documentary को लेकर, जहां पर दिल्ली के मुख्यमंत्री भी कूद पड़े हैं। कैसे पीछे रहते? केंद्र सरकार की बात है, भाजपा की बात है, हमेशा ही भाजपा को तानाशाह बताते हैं। और दिल्ली में क्या हो रहा है ये सबके सामने है। दिल्ली में कितने काम हुए हैं, मुख्यमंत्री कितने काम करा रहे हैं, एमसीडी में आ चुके हैं, लेकिन कितना काम हुआ है वो दिल्ली वाले जानते हैं। अब आपको बता दें कि BBC पर आखिर उन्होंने क्या कह दिया कि जनता उनसे एक स्क्रीनशॉट शेयर कर रही है और कह रही है दिल्ली में क्या हुआ, विज्ञापन करने के बाद काम का क्या हुआ। आपको बता दें कि BBC पर जो सर्वे किया जा रहा है दिल्ली और मुंबई स्थित कार्यालयों में, इस पर Arvind Kejriwal कूद पड़े हैं। कहते हैं मीडिया लोकतंत्र का चौथा स्तंभ है, मीडिया की स्वतंत्रता पर हमला जनता की आवाज दबाने के बराबर है। आगे लिखते हैं, जो भी भाजपा के खिलाफ बोलता है उसके पीछे ये लोग IT, सीबीआई और ईडी छोड़ देते हैं। क्या भाजपा देश की लोकतांत्रिक व्यवस्था और संस्थाओं को कुचलकर पूरे देश को अपना गुलाम बनाना चाहती है? आपको बता दें, अब आम आदमी पार्टी के ही संजय सिंह कहते हैं, संजय सिंह किस तरीके से शब्द का प्रयोग करते हैं वो आपके सामने भी है। जग जाहिर है कि संजय सिंह अपना आपा किस तरीके से खोते हैं। संजय सिंह लिखते हैं, Modi जी आप तो तानाशाही की पराकाष्ठा पर उतर आए, पहले BBC की डॉक्यूमेंट्री पर बैन लगाया, अब उनके दफ्तरों पर छापा। मत भूलिए Modi जी, हिटलर की तानाशाही का भी अंत हुआ था, आपकी तानाशाही का भी अंत होगा। आपको बता दें कि पूरा ऑफिस सील कर दिया गया है। लगातार दिल्ली मुंबई में BBC दफ्तर पर Income Tax की छापेमारी चली जा रही है और बात सामने आ रही है कि सहयोग भी किया जा रहा है। देखने वाली बात होगी कि इस सर्वे पर आखिर क्या निकलकर सामने आता है। एडिटोरियल डिपार्टमेंट को किसी भी तरीके से कोई नुकसान नहीं है। BBC जो लिखता है, जो छापता है, उस पर स्वतंत्रता जारी है। लेकिन आज फिर मीडिया पर क्यों सवाल उठाया जा रहा है कि मीडिया स्वतंत्र होती है और BBC पर जो जांच पड़ताल की जा रही है वो तानाशाही है। इस पर अब जनता घेर रही है कि BBC कितनी पुरानी है और BBC पर कितना ज्यादा बाकी देशों को विश्वास है, ये आम आदमी पार्टी भूल रही है, ये Congress भूल रही है। BBC को कहीं ना कहीं दुनिया के कई देशों ने नकारा है कि BBC प्रोपेगेंडा के तहत काम करती है, BBC अपने फायदे के लिए छवि खराब करने की कोशिश करती है और यही देखा जा रहा है भारत में। आपको बता दें, ब्रिटेन की तरफ से भी बयान आया था, फ्रांस की तरफ से भी बयान आया था कि BBC जो करता है वो प्रोपेगेंडा फैलाता है। अब आपको बताते हैं कि Congress भी इस पर राजनीति कर रही है, लेकिन अब Congress को भी घेरा जा रहा है। Congress के लिए ये कहा जा रहा है कि Congress ने 1975 में क्या किया था उसको याद कर ले। अब आपको बताते हैं, कि BBC ने क्या किया है, ब्रिटिश ब्रॉडकास्टिंग कॉरपोरेशन ने क्या कहा है इस मामले में, जो सर्वे किया जा रहा है उस पर BBC ने क्या कहा है आपको बताते हैं। BBC ने कहा है आयकर विभाग के अधिकारियों को हम पूरा सहयोग कर रहे हैं। ऑल इंडिया बार एसोसिएशन ने भी स्वागत किया है, जहां पर यह सर्वे में कहा है आयकर विभाग के अधिकारियों को हम सहयोग कर रहे हैं और ऑल इंडिया बार एसोसिएशन ने Income Tax सर्वे के लिए आयकर विभाग को बधाई भी दी है। मतलब ऑल इंडिया बार ने Income Tax को इस सर्वे के लिए बधाई दी है। आपको बता दें कि अगर ये सर्वे गलत होता तो इस पर विवाद बढ़ता, लेकिन इस पर विवाद कर रही है Congress पार्टी, आम आदमी पार्टी और अब जम्मू कश्मीर के भी कुछ नेता इस पर कूद पड़े हैं। ये दिखाने के लिए प्रधानमंत्री Narendra Modi मीडिया की आवाज को दबाना चाहते हैं, तानाशाह बताकर कहीं जनता को ये समझाने की कोशिश है विपक्षियों की कि Narendra Modi तानाशाह हैं और BBC पर जो डॉक्यूमेंट्री बनी है वो सही है। जबकि आपको बता दें कि क्लीन चिट मिल गई है, उसके बाद भी प्रोपेगेंडा फैलाने को लेकर इन्होंने BBC का विवाद नहीं बढ़ाया, इन्होंने BBC को नहीं घेरा, किसको घेरा? केंद्र सरकार को। तो आप समझ रहे होंगे कि इनके पीछे क्या राज है और ये क्या करना चाहते हैं, मतलब विपक्षी पार्टियां इस मामले पर क्या करना चाहती है। नई दिल्ली और मुंबई स्थित उनके कार्यालय में Income Tax के अधिकारी हैं और उनका पूरा सहयोग किया जा रहा है। हालांकि आपको बता दें कि BBC ने अब तक अपने आय का विवरण नहीं दिया है IT डिपार्टमेंट को, अभी तक विवरण नहीं दिया गया है और यही कारण है कि IT डिपार्टमेंट के अधिकारी लगातार वहां बने हुए हैं। कार्यालय को सील किया गया है, जांच पड़ताल किया जा रहा है, वित्तीय विभाग को खंगाला जा रहा है, एक ब्यौरा तैयार किया जा रहा है कि आखिर पूरा मामला क्या है। अब जहां पर आपको बता दें कि BBC जो लोकतंत्र के हित में उसका सर्वे किया जा रहा है, ये भारतीय जनता पार्टी ने साफ कर दिया है कि BBC पर आयकर विभाग का सर्वे संविधान के तहत है। और इसी के साथ आपको बता दें कि अनियमितताओं की जांच की जा रही है, रिजल्ट सामने आएगा, सर्वे में क्या निकलता है ये सबके सामने होगा। लेकिन Congress को जो दर्द हो रहा है और आम आदमी पार्टी के नेताओं को दर्द हो रहा है, इस पर आप अपनी जवाबदेही तय करिए कि जनता क्या सोचती है, आपकी क्या राय है। Farooq Abdullah का बयान लोकतंत्र खतरे में है और Arvind Kejriwal भी कह रहे हैं मीडिया को दबाया जा रहा है, संजय सिंह तानाशाह बता रहे हैं। इस तीनों कमेंट्स को किस तरीके से आप देखते हैं हमें कमेंट सेक्शन में बताइए, जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने कहा है कि लोकतंत्र के हित में यह सर्वे किया जा रहा है।